कभी कभी हम मूवीज़ को ये देख के सोचते हैं ना कि कुछ ज़्यादा ही होता है यार ये पिक्चरों में, ऐसा थोड़ी होता है रियल लाइफ में। पर सच कहूँ तो रियल लाइफ और डरावनी होती है। अर्जुन भैया, मैं ये नहीं कहूँगा कि अर्जुन भैया मेरे घर के नौकर थे, पर वो पापा का काम में हाथ बटा लिया करते थे। उनकी मम्मी सावित्री जी मेरी मम्मी का हाथ बटा लिया करती थी। सावित्री जी को सब प्यार से आई बुलाया करते थे। अर्जुन भैया के पापा नहीं थे। अर्जुन भैया कुछ बीस साल के थे और मैं सोलह साल का था। हम रोज़ मेरे घर के सामने के गार्डन में टहलने जाया करते थे। वो रोज़ अपनी ज़िंदगी के किस्से सुनाया करते थे और मैं सुन लिया करता था। एक रोज़ वो बताया कि उनका एक दोस्त है रोहित। रोहित ने ना नई गाड़ी खरीदी है, नया फ़ोन भी। दोस्तों में बहुत इज्जत है रोहित की। वो बता रहे थे कि एक बार रोहित भैया कहीं से तो भी जा रहे थे और एक लड़कियों का ग्रुप खड़ा था और उस लड़कियों ग्रुप में से किसी ने कहा ये कौन कूल सा बंदा जा रहा है यार, इसका कोई नाम या नंबर बताओ। और कुछ दिन बाद वो लड़की रोहित भैया की गर्लफ्रेंड थी। अब ये देख के अर्जुन भैया को लगा कि ज़िंदगी में ना कूल बनना बहुत ज़रूरी है। एक महंगी गाड़ी, एक महंगा फ़ोन अपने दोस्तों में आपकी इज्जत बढ़ाता है। तो उन्होंने वही चीज़ की जो वो कर सकते, अपने आई के बाद जाके ज़िद की। अब आई तो ठहरी आई, मेरे घर से कितना ही कमा लेते थे, तो उन्होंने मना कर दिया। अर्जुन भैया ने हर बच्चे की तरह भूख हड़ताल चुनी। अब आई तो ठहरी आई, कितने दिन अपने बच्चे को भूखा देखती। तो उन्होंने अपने गहने गिरवी रख के उनके लिए एक महंगी गाड़ी और महंगा फ़ोन ला के दे दिया। अर्जुन भैया बहुत खुश थे और मेरे घर पे आए, बोले चल सांझ घूम के आते हैं। मैं जब उनकी गाड़ी पे बैठा और जब तेज़ हवाओं ने मेरी आंखों को छुआ, जब बाल हवा में मेरे उड़े, तो कुछ नया सा लगा, कुछ ठंडक सी मिली मेरी आंखों को। मैं सोलह साल का था। वो हमेशा कहते थे कि यार अस्सी नब्बे की स्पीड, कान में हेडफोन्स और गॉगल्स, जन्नत होती है। एक बार वो हमेशा की तरह कहीं से तो मार्केट से जा रहे थे, उन्होंने हमेशा की तरह सिग्नल भी तोड़ा। कोई तो भी उसे रास्ते से जा रहा था तो उन्होंने उसे ठोकर मार दी। जैसी उन्हें ठोकर मारी तो लोग उन्हें मारने दौड़े, तो वो जैसे तैसे बच के वहां से निकल गए और अपने दोस्त के घर गए और उसे सारा किस्सा बताया। दोस्त ने बताया यार तू इसके बारे में ना किसी को बताना मत, अपने तक रखना। उन्हें अननोन नंबर से फ़ोन आने लगे तो वो डर गए, क्योंकि वो हेलमेट नहीं पहनते थे। वो कहते थे कि यार हेलमेट पहनूंगा तो लोगों को पता कैसे चलेगा ये मेरी गाड़ी है, पता भी तो चलना चाहिए। तो शाम को सारे फ़ोन्स को अवॉइड करते हुए अपने घर पे रहे और जैसे ही शाम को अपने घर गए तो आई को आवाज़ लगाई, तो आई घर पे नहीं थे, तो मेरे घर आए, बोले आई है क्या? मैंने बोला नहीं, आई तो आज दोपहर में ही काम करके चले गए थे। उतने देर में वहाँ रोहित भी आया, बोले तुझे कब से हॉस्पिटल से कॉल कर रहा हूँ, आज मार्केट में किसी ने आई को ठोकर मार दी और आई ने जगह पे ही दम तोड़ दिया।
अर्जुन भैया को ये चीज़ समझने में देर नहीं लगी कि उन्होंने ही उनकी आई की जान ली थी और उन्होंने मुड़ के तक नहीं देखा। अर्जुन भैया चाहते तो ये चीज़ अपने तक रख सकते थे, पर उन्होंने खुद पुलिस स्टेशन जाके कन्फेस किया। आज अर्जुन भैया जेल में है क्योंकि उन्हें ऐसे लिखना आता था। आज आई इस दुनिया में नहीं है। क्या जो हुआ इसमें सिर्फ अर्जुन भैया की गलती थी? नहीं, मेरा मानना है तीन और लोगों की गलती थी। एक रोहित भैया जिन्होंने ऐसे एग्जाम्पल सेट किए, एक वो लड़की जिसने ऐसी चीज़ को अट्रैक्टिव समझा, और तीसरा न चाहते हुए सावित्री आई जिन्होंने अपने बच्चे की जिद के आगे घुटने टेक दिए। तो अगली बार जब आपके सामने से कोई गाड़ी पॉर्श तेज़ी से चला के जाए तो उसे रुकाना और उसे कहना कि आगे से ना थोड़ा धीरे चलाना, तुम्हारी आई रास्ता क्रॉस कर रही है, कहीं उन्हें कुछ हो ना जाए। Thank you.